हेलो एवरीवन, नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है Alok Bajpai और आप लोग जुड़ चुके हैं इस समय इंडिया के number one study channel wifistudy पर। रात के ग्यारह बज चुके हैं और gs की क्लास लेकर के मैं हाजिर हूं। और यहाँ पर इंडियन Polity का एक टॉपिक और उससे रिलेटेड बहुत सारे प्रश्न भी डिस्कस करने वाले हैं और भी आपके gs GK GA के बहुत सारे प्रश्न डिस्कस करने वाले हैं। तो एक बार जल्दी से जितने भी विद्यार्थी हमारे साथ जुड़े हुए हैं फटाफट से आप सभी लोग बच्चे सेशन को शेयर कर दीजिएगा। एक बार तेजी से जितने भी विद्यार्थी लोग हमारे साथ जुड़े हुए हैं एक बार आप सभी लोग प्यारे विद्यार्थियों सेशन को भैया शेयर कर दो जल्दी से। जितने लोग भी जुड़े हुए हैं हमारे साथ में एक बार तेजी से आप सभी लोग प्यारे विद्यार्थियों सेशन को भैया शेयर कर दीजिए, सेशन को लाइक कर दीजिए और चैनल को फटाफट से आप लोग सब्सक्राइब कर दीजिए। चलिए शुरुआत करते हैं हम लोग बेहतरीन तरीके से, बहुत शानदार जानदार सेशन की शुरुआत करते हैं। लेकिन शुरुआत करने से पहले एक बड़ी महत्वपूर्ण जानकारी है। जो विद्यार्थी परेशान होते थे कि सर हमें इस प्रश्न का उत्तर मिल ही नहीं रहा, हमने हर जगह देख लिया, हमने सर नेट पे सर्च किया नहीं मिला, हमने सर ये पांच छह किताबों में देख लिया नहीं मिला, बड़ी दुविधा है। तो अब ऐसे प्रश्नों का आसान तरीके से जवाब मिलने वाला है। Unacademy लर्नर ऐप पर एक नया फीचर जुड़ा है, आस्क अ डाउट बाय Unacademy. आपको करना क्या है, जो भी डाउट है उस डाउट का एक इमेज बनाइए और इमेज बना करके यहां पर सेंड कर दीजिए। इंस्टेंट उसका आंसर आप सभी लोगों को बच्चे जल्दी से जल्दी मिल जाएगा। उसका आंसर आप सभी विद्यार्थियों को जल्दी से जल्दी मिल जाएगा। तो इस बात का आप सभी लोगों को बहुत ध्यान रखना है, ठीक है प्यारे विद्यार्थियों, याद रहेगा हाँ या ना? एक बार तेजी से बताओगे भाई, फटाफट से आंसर करोगे जितने लोग भी जुड़े हुए हैं, एक बार तेजी से आप लोग बता दोगे प्यारे विद्यार्थियों, ठीक है ना? ये समझ में आ गया। आगे बढ़ते हैं। अब देखिए Unacademy आप लोगों के लिए अगस्त ऑफर लाया हुआ है। अगस्त ऑफर में सब्सक्रिप्शन अगर करोगे तो कोड जरूर लगा लेना भैया मेरा ए बी सर्टेन, इससे डिस्काउंट मिलेगा। डिस्काउंट के अलावा तीन महीने का फ्री सब्सक्रिप्शन, छह महीने का फ्री सब्सक्रिप्शन एसएससी का लेने पर, एक साल पर तीन महीना, दो साल पर छह महीना। कॉम्बो लोगे एसएससी बैंक का, एक साल पर छह महीना, दो साल पर बारह महीना, और कोड से डिस्काउंट अलग से मिलने वाला है, ठीक है ना प्यारे विद्यार्थियों, याद रहेगा। आगे बढ़ते हैं भाई, रेलवे का प्राइस हाइक होने वाला है, तो इस हाइक हुए प्राइस से बचने के लिए आप लोग क्या करोगे, जल्दी से जल्दी भैया सब्सक्रिप्शन प्राप्त कर लो। रेलवे कैटेगरी में यूपीएसआई की भी तैयारी हो रही है, रेलवे कैटेगरी में आपकी और भी तैयारी हो रही है, तो भैया बिल्कुल देखिए, बिल्कुल रुकना नहीं है, थमना नहीं है, सब्सक्रिप्शन करके सिलेक्शन लेना है। एसएससी कॉम्बैट एवरी वीकेंड हो रहा है बारह बजे, एक करोड़ तक का स्कॉलरशिप पूल है। यहां पर आप देख सकते हो कितने सारे प्राइज हैं, बस आप लोगों को इनरोलमेंट कर लेना है।
A B sir ten code लगाओ, फ्री में इनरोलमेंट करो और 12 बजे संडे को संडे को एकदम जबरदस्त तरीके से परफॉर्मेंस दीजिए। और भैया देखो, प्राइज तो जीतोगे ही, साथ में अपनी रैंक जानोगे कि आखिरकार पैन इंडिया क्या पोजीशन रखते हो। यही सारे विद्यार्थी आपको रियल एग्जाम में भी मिलने वाले हैं। ठीक है भाई, डॉक्टर मीना, मंजीत, दीप्ति, मोहम्मद अवधेश, जितने लोग जुड़े हुए हैं सारे लोग शेयर करो यार, एक बार एक बार तेजी से सभी लोग शेयर करो और रेडी लिख दोगे एक बार कमेंट सेक्शन में, रेडी हो सारे लोग, शेयर करो, रेडी लिखो, शेयर करो, रेडी लिखो। और कोड कैपिटल लेटर में ही लिखना है सारे के सारे विद्यार्थियों को। जितने लोग भी हमारे साथ जुड़े हुए हैं सभी लोगों को भैया कोड ए बी सर टेन ही लिखना है। इसी कोड से आपको डिस्काउंट मिलने वाला है। ठीक है, चलिए पहले सवाल की तरफ बढ़ते हैं हम लोग। रेडी हैं सारे लोग? कमेंट सेक्शन में एक बार रेडी लिख दीजिए, कमेंट सेक्शन में एक बार रेडी लिख दोगे भाई। डॉक्टर मीना बहुत बढ़िया, सोमनाथ बहुत शानदार। एक बार कमेंट सेक्शन में प्यारे विद्यार्थियों रेडी लिख करके और आंसर देना शुरू करोगे। पहला प्रश्न मैं आपके सामने प्रस्तुत करता हूं, लेकिन उससे पहले हम कुछ डिटेल डिस्कस करेंगे। भारत के राष्ट्रपतियों के बारे में डिटेल रखेंगे, जानेंगे। देखो, राष्ट्रपति के बारे में अगर डिटेल की बात करेंगे, आर्टिकल 52 में हमको भारत के राष्ट्रपति का उल्लेख मिलता है। ठीक है, 1947 में भारत में ब्रिटिश शासन से अपनी स्वतंत्रता प्राप्त की, यानी कि भारत स्वतंत्र हुआ। बहुत ध्यान से समझोगे, कल आप लोग डिटेल के लिए कह रहे थे ना, तो मैं भी यहां पर डिस्कस किए दे रहा हूं। संविधान को 26 जनवरी 1950 को अपनाया गया था, लेकिन बना कब था? 26 नवंबर उन्नीस सौ उनचास को बना, 26 जनवरी 1950 को संविधान को लागू किया गया। ठीक है, याद रखना है। भारत के राष्ट्रपति को भारत के निर्वाचक मंडल द्वारा पांच वर्षों के लिए नियुक्त किया जाता था, लेकिन ये भारत के पहले नागरिक होते हैं और हम लोग जानते हैं आजादी से पहले गवर्नर जनरल का कॉन्सेप्ट था। ये गवर्नर जनरल का पद समाप्त हो गया सी राजगोपालाचारी के साथ ही और बन गया भारत का राष्ट्रपति। यह सवाल एक बार पूछा गया है आपका, शायद पूछा गया है ये छत्तीसगढ़ पीएससी में कि भाई किसके स्थान पर राष्ट्रपति का पद आया था, तो गवर्नर जनरल के स्थान पर। अंतिम गवर्नर जनरल कौन थे, तो आप कहोगे यार राजगोपालाचारी। ठीक है भैया, याद रहेगा, क्लियर है। और राष्ट्रपति का जो निर्वाचक मंडल है, इस निर्वाचक मंडल में कौन कौन शामिल होता है एक बार यहां पर देख लेना भाई। ठीक है, जो जो लोग शामिल होते हैं एक बार आप लोग समझ लोगे, जो भी लोग शामिल हो रहे हैं एक बार आप समझ लेना, जो भी विद्यार्थी शामिल हो रहे हैं बहुत ध्यान से समझोगे, जो भी लोग इसमें शामिल होते हैं बहुत ध्यान से आप लोग समझोगे। बड़ा बढ़िया सा देखिए है, बड़ा बढ़िया सा है, समझोगे। बस एक कोड याद रखो, एल एस plus RS plus BS plus दो यूनियन टेरिटरी की विधानसभाएं दिल्ली और पुदुचेरी, इन सभी के इलेक्टेड मेंबर्स, निर्वाचित सदस्य राष्ट्रपति के चुनाव में वोट डालते हैं। लोकसभा के सभी निर्वाचित सदस्य, राज्यसभा के सभी निर्वाचित सदस्य, विधानसभा के सभी निर्वाचित सदस्य, दो केंद्र शासित प्रदेशों की विधानसभाएं दिल्ली और पौंडीचेरी के विधानसभाओं के निर्वाचित सदस्य राष्ट्रपति को इलेक्ट करते हैं। इतनी बात सबको समझ में आ गई? बहुत ध्यान से समझोगे, देखो भाई बहुत ध्यान से समझिएगा, राष्ट्रपति का चुनाव बड़ा पेचीदा है, बड़ा पेचीदा है, बहुत ध्यान से समझिएगा। इतनी बात सबको समझ में आ गई, हाँ या ना? ठीक है, याद रहेगा। अब देखो इतनी तो बात समझ में आ गई। अब राष्ट्रपति का जो चुनाव होता है, जो भैया राष्ट्रपति का जो चुनाव होता है उसके बारे में आप लोगों को याद रखना है। जो राष्ट्रपति का चुनाव होता है उसके बारे में आप लोग याद रखना है भैया। देखो क्या याद रखना है उसके बारे में, उसके बारे में आप लोग याद रखो। जो राष्ट्रपति का चुनाव होता है उसमें भी आप लोग बड़ी बढ़िया तरीके से याद रखोगे। देखो कैसे याद रखोगे, बहुत ध्यान से समझिएगा भाई, ठीक है, बहुत ध्यान से समझिएगा जो भी लोग जुड़े हुए हो। देखो भाई दो पैटर्न पर आधारित है। एक हम लोग कह देते हैं STB, single transferable vote system, दूसरा हम कह देते हैं पीआर, प्रोपोर्शनल रिप्रेजेंटेशन, यानी कि एकल संक्रमणीय मत पद्धति, आनुपातिक प्रतिनिधित्व प्रणाली। इन दोनों प्रणालियों पर राष्ट्रपति का निर्वाचन होता है। यही आपको प्रणाली याद रखनी है, ठीक है, दोनों आपको याद रखनी है भाई। बात समझ में आ रही है? मोहम्मद तलीम बोलोगे भाई, संदीप बाबू, सारे लोग बताओगे। और इसी के तहत हमारे देश के पहले राष्ट्रपति जो थे डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद, भारत में अब तक चौदह हुए हैं। पहले राजेंद्र प्रसाद जी होते हैं। स्वतंत्र भारत के पहले राष्ट्रपति से लेकर के वर्तमान राष्ट्रपति श्री रामनाथ कोविंद तक, ठीक है, एक बेहतरी को सुनिश्चित करने के लिए इन सभी राष्ट्रपतियों ने काम किया। राजेंद्र प्रसाद भारत के पहले राष्ट्रपति हैं और वो भारत के पहले संसद और राज्य विधानसभाओं के निर्वाचक मंडल द्वारा राष्ट्रपति चुने गए थे। कौन कौन से लोग भाग लेते हैं मैं एक बार फिर से बता दूं, आरएस प्लस एलएस सारी विधानसभाओं के सदस्य, दो यूटी दिल्ली और पौंडीचेरी के विधानसभाओं के सदस्य, निर्वाचित सदस्य राष्ट्रपति के चुनाव में वोट डालेंगे। लेकिन जब राष्ट्रपति हटाया जाता है तो यहां पर विधानसभा के सदस्य जो हैं वो गायब हो जाते हैं। केवल लोकसभा के और राज्यसभा के सदस्यों के द्वारा इंपीचमेंट प्रोविजन लाया जाता है, यहीं पर प्रस्तुत होता है, ठीक है। ये पॉइंट आप लोग याद रखिएगा।
उन्नीस सौ सत्तावन में राजेंद्र प्रसाद को भारत के राज्य प्रमुख के रूप में चुना गया। इस तरीके से वह दो कार्यकालों में सेवा करने वाले एकमात्र राष्ट्रपति। सवाल बनेगा कि लगातार या कह सकते हो अभी तक दो बार राष्ट्रपति बनने वाले एकमात्र व्यक्ति, तो फट से लगा देना है राजेंद्र प्रसाद देशरत्न के नाम से जाने जाते हैं। ठीक है, ज्ञानी जैल सिंह की बात करें उन्नीस सौ बयासी से सत्तासी तक ये रहे हैं भारत के सातवें राष्ट्रपति और पहले सिख राष्ट्रपति, एकमात्र सिख राष्ट्रपति कुछ भी कहिए, और बड़े चर्चा में रहे, बड़े चर्चा में रहते थे, बड़े विवादित टाइप से ये स्वभाव या बहुत सारे काम करते थे। इंदिरा गांधी जी की हत्या हुई, उसके बाद में इन्होंने चुपचाप राजीव गांधी जी को बुलाया और धीरे से शपथ दिलवा दी। और राजीव गांधी साहब उस समय केवल महासचिव हुआ करते थे, कांग्रेस के महासचिव हुआ करते थे, शपथ दिला दी थी इन्होंने। बाद में इनका राजीव गांधी से आर्टिकल 78 को लेकर के विवाद हो गया था, जिसमें कहा गया है कि प्रधानमंत्री समय समय पर जो शासन प्रशासन है उसके बारे में राष्ट्रपति महोदय को अवगत कराएगा। इसी अनुच्छेद पर राष्ट्रपति ज्ञानी जैल सिंह और प्रधानमंत्री राजीव गांधी के बीच में विवाद हुआ था, लेकिन समय था, ये उसी समय रिटायर भी हो गए थे ज्ञानी जैल सिंह साहब। ठीक है, ज्ञानी जैल सिंह 1972 में पंजाब के कांग्रेस के मुख्यमंत्री के रूप में भी चुने गए थे। ये मुख्यमंत्री भी रहे हैं भाई और गृह मंत्री भी रहे हैं, ये भी दोनों पॉइंट याद रखना है। जिस समय ज्ञानी जैल सिंह को भारत के राष्ट्रपति के रूप में चुना गया, राजनीतिक रूप से विवादास्पद ऑपरेशन ब्लू स्टार याद होगा आप लोगों को, याद है ना, इंदिरा गांधी की जब हत्या हुई थी उसी समय की यह बात। पीएम इंदिरा गांधी की हत्या कर दी गई। चौरासी के सिख विरोधी दंगों ने भी इस अवधि को चिन्हित किया, तो ये भी भैया इन्हीं के समय में। ठीक है, दूसरे रहे हैं आर वेंकट रमण साहब, ये केंद्रीय मंत्री और भारत के आठवें राष्ट्रपति के रूप में कार्य किया इन्होंने। वित्त मंत्री भी रहे, रक्षा मंत्री भी रहे और उन्हें उपराष्ट्रपति के रूप में भी इन्होंने कार्य किया, अपनी सेवा दी है। शंकर दयाल शर्मा साहब बड़े योग्य राष्ट्रपतियों में से रहे हैं। बानवे से सत्तानवे तक नवे राष्ट्रपति के रूप में कार्य किया। चालीस के दशक के दौरान वो भारतीय स्वतंत्रता के लिए संघर्ष में शामिल हुए और इंडियन नेशनल कांग्रेस के ये अध्यक्ष भी रहते हैं। ये भी आप लोगों को याद होना चाहिए। ठीक है भाई, याद रहेगा। चलिए आगे बढ़ते हैं बच्चे। अब आ जाते हैं के आर नारायणन साहब। इनकी पहली विशेषता क्या है कि भारत के पहले दलित राष्ट्रपति हो जाते हैं भाई। ठीक है, दसवें हैं और पहले दलित, दूसरे रामनाथ कोविंद साहब दलित हैं। इन्होंने जापान, यूके, थाईलैंड, तुर्की, रिपब्लिक ऑफ चाइना अमेरिका, इन सभी में एम्बेसडर के रूप में भी काम किया है और नेहरू द्वारा इनको देश का सर्वश्रेष्ठ राजनयिक भी कहा गया था। यह बड़ा इंपॉर्टेंट पॉइंट है। नेहरू ने एक ऐसे राष्ट्रपति को देश का सर्वश्रेष्ठ राजनयिक भी कहा है। किसको भाई? शंकर दयाल शर्मा साहब को। ठीक है, याद रहेंगे। अब एपीजे अब्दुल कलाम साहब आ गए, हमारे देश के एकमात्र वैज्ञानिक राष्ट्रपति। पूरा नाम है अबुल पाकिर जैनुल आब्दीन अबुल कलाम, ग्यारहवें राष्ट्रपति के रूप में है। उन्नीस सौ सत्तानवे में इनको भारत रत्न से भी नवाजा जाता है। ठीक है, इन्होंने बैलिस्टिक मिसाइल लॉन्च वाहन प्रौद्योगिकी के विकास में अपना बहुमूल्य योगदान किया। मिसाइल मैन के रूप में इनको जाना जाता है। ठीक है, भारत रत्न प्राप्त किया, युवा पीढ़ी को शिक्षा और मूल्यों के बढ़ावा देने के लिए प्रेरित किया। और ये कहते थे सपने वो नहीं जो हम रात में देखते हैं, सपने भैया ऐसे होते हैं जो हमको सोने नहीं देते, कहा है ना। तो बिल्कुल सही बात है यार। और खुर्राटे मार के सो रहे हो फिर सपने आ रहे हो तो क्या मतलब है। सपने तो वो हैं जो पूरा करोगे तो नींद नहीं आएगी, ऐसे सपने होते हैं, ऐसा महामहिम हमारे एपीजे अबुल कलाम साहब ने कहा था। प्रतिभा पाटिल जी आती हैं, उसके बाद में ये देश की पहली महिला राष्ट्रपति हैं, बारहवें राष्ट्रपति के रूप में रहती हैं और ये इससे पहले राजस्थान की राज्यपाल भी रहती हैं। ठीक है, अभी तक एकमात्र राष्ट्रपति महिला रही हैं। भारत के राष्ट्रपति बनने से पहले ये 2004 से लेकर के 7 तक राजस्थान की गवर्नर भी रही हैं। फिर प्रणब मुखर्जी साहब आ गए, इनको भी भारत रत्न से नवाजा जा चुका है, हमारे बीच में ये भी नहीं रहे हैं। तेरहवें राष्ट्रपति हैं। 2009 से 12 तक केंद्रीय वित्त मंत्री के रूप में भी इन्होंने कार्य किया, बड़े योग्य व्यक्ति हैं। वे संसद के ऊपरी सदन राज्यसभा के लिए भी भैया सदस्य रहे पांच बार और 2004 से दो बार संसद के निचले सदन लोकसभा के भी सदस्य रहते हैं। फिर श्री रामनाथ कोविंद साहब आते हैं, चौदहवें राष्ट्रपति हैं। के आर नारायणन के बाद में दूसरे दलित राष्ट्रपति के रूप में इन्होंने कार्यभार ग्रहण किया और ये लगातार बिहार के इससे पहले राज्यपाल के रूप में, छत्तीसवें राज्यपाल के रूप में इन्होंने कार्य भी किया है। ठीक है भाई, याद रहेगा हाँ या ना। अब यहां पर एक सवाल और बनता है, अगर पूछा जाएगा राधा कृष्णन साहब को पहले ऐसे राष्ट्रपति हैं जिनको भारत रत्न मिला। अब देखो ये रहे हैं पहले उपराष्ट्रपति, लेकिन हम तो यही कहेंगे अगर सवाल आया ऐसे पहले राष्ट्रपति जिनको भारत रत्न मिला तो आप सर्वपल्ली राधाकृष्णन ही लगाओगे भैया, लगाओगे ना। इनको मिला उन्नीस सौ चौवन में और राजेंद्र प्रसाद जी को उन्नीस सौ बासठ में मिला है, तो इन्हीं का तो लगाओगे आप लोग। ठीक है भाई, राजेंद्र प्रसाद जी को उन्नीस सौ बासठ में दिया गया है, क्लियर है। जाकिर हुसैन साहब पहले मुस्लिम राष्ट्रपति, पहले मुस्लिम उपराष्ट्रपति दोनों, इनको उन्नीस में भारत रत्न मिला है। ठीक है भैया। वीवी गिरी साहब, बरहा वेंकट गिरी साहब को 1975 में भारत रत्न से नवाजा गया।
डॉक्टर कलाम साहब को उन्नीस सौ सत्तानवे में भारत रत्न से नवाजा गया और प्रणब मुखर्जी साहब को 2019 में भारत रत्न से सम्मानित किया गया। अब हम लोग क्वेश्चन पर आ जाते हैं। पहला सवाल है, एकदम ताबड़तोड़ तरीके से आंसर कीजिए, कौन सबसे युवा राष्ट्रपति? बोलोगे भाई फास्ट। सबसे युवा राष्ट्रपति भैया कौन है? तेजी से आंसर करोगे प्यारे विद्यार्थियों जितने लोग जुड़े हुए हैं। बोलिए भाई फास्ट। सबसे युवा राष्ट्रपति कौन है भाई? बहुत बढ़िया, जितने लोग जुड़े हुए हो तेजी से आंसर करते जाना है। अब देखो आप लोगों के एमसीक्यू आ गए तो एकदम मजा आता है ना एमसीक्यू में, तुम लोगों को डिटेल पढ़ने मजा नहीं आता। बहुत सारे विद्यार्थी, कितने लोग केवल डिटेल पढ़ना चाहते हो या दोनों पढ़ना चाहते हो? एक बार कमेंट सेक्शन में बताओगे भाई। देखो यार, सबसे युवा राष्ट्रपति पूछे जाएंगे तो सबसे युवा राष्ट्रपति नीलम संजीव रेड्डी साहब हो जाते हैं। एकमात्र ऐसे राष्ट्रपति जो लोकसभा के अध्यक्ष भी रहते हैं, ये लोकसभा के अध्यक्ष भी भैया रहते हैं। दूसरी चीज, निर्विरोध निर्वाचित भी रहते हैं, निर्विरोध निर्वाचित भी रहते हैं। तीसरी चीज, पहले नॉन कांग्रेसी यानी कि ये कांग्रेस के उम्मीदवार नहीं होते हैं, ऐसे राष्ट्रपति बनते हैं। ठीक है भाई, याद रहेगा। चलिए आगे बढ़ते हैं। नीलम संजीव रेड्डी सीधे लोकसभा स्पीकर पद से चुने जाते हैं, दो बार राष्ट्रपति पद के लिए चुनाव भी ये लड़ते हैं और सबसे युवा राष्ट्रपति भी ये कहलाए जाते हैं। भारत के पहले दलित राष्ट्रपति कौन है? के आर नारायणन साहब हैं या रामनाथ कोविंद साहब, डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद साहब या वीवी गिरी साहब? फटाफट शेयर करते रहोगे सेशन को जितने लोग भी जुड़े हुए हैं हमारे साथ। सबसे यूथ प्राइम मिनिस्टर राजीव गांधी हैं, बहुत बढ़िया। सबसे वयोवृद्ध प्रधानमंत्री कौन है? मोरारजी देसाई साहब हैं, बहुत बढ़िया। कुछ लोग कह रहे हैं सर दोनों पढ़ना चाहते हैं, चलो बहुत बढ़िया है। पहले दलित भैया हो जाते हैं के आर नारायणन साहब, दूसरे दलित कौन हो जाते हैं? श्री रामनाथ कोविंद साहब। राजेंद्र प्रसाद पहले राष्ट्रपति, ठीक है। ये है भाई के आर नारायणन साहब पहले दलित राष्ट्रपति और देश के सर्वोच्च पद को प्राप्त करने वाले पहले मलयाली व्यक्ति भी होते हैं, ये भी आपको याद रखना है। लोक लेखा समिति अपनी रिपोर्ट किसको प्रस्तुत करती है? आंसर करोगे सीएजी साहब को, लोकसभा स्पीकर को, संसदीय मामलों के मंत्री को या भारत के राष्ट्रपति को? देखो बड़ा बढ़िया सा सवाल है यार, बड़ा बढ़िया सा है, बहुत ध्यान से समझोगे। हमारे यहां इधर समझाते हैं, हमारे यहां आर्टिकल नंबर दो सौ छियासठ में संचित निधि है, आर्टिकल नंबर दो सौ सड़सठ में आकस्मिकता निधि है। इन दोनों से जो भी पैसा खर्च होता है सरकार खर्च करेगी। सरकार से हिसाब किताब कौन लेगा भाई? सीएजी लेंगे। सीएजी साहब रिपोर्ट बनाएंगे, वो रिपोर्ट किसके पास में जमा करेंगे? सबमिट करेंगे प्रेसिडेंट के पास में। प्रेसिडेंट उस रिपोर्ट को कहां रखवाएंगे? सदन में रखवाएंगे। सदन में फाइनल जांच कौन करेगी? लोक लेखा समिति करेगी। लोक लेखा समिति जो रिपोर्ट बनाएगी फिर वो फाइनल रिपोर्ट किसके पास जमा करेगी?
लोकसभा स्पीकर के पास। याद रहेगा, सीएजी को भारत का पहला अकाउंट ऑफिसर कहते हैं। आर्टिकल नंबर 148 से एक सौ इक्यावन के बीच में इसके पूरे कार्य शक्तियों के बारे में वर्णन किया गया है। ठीक है भाई, आगे बढ़ते हैं। लोक लेखा समिति का जो अध्यक्ष है वो लोकसभा अध्यक्ष द्वारा नियुक्त किया जाता है। वर्तमान में जैसे हम बात करते हैं हमेशा विरोधी पार्टी का होता है। कांग्रेस के अधीर रंजन चौधरी हैं वर्तमान में। कौन है भैया? अधीर रंजन चौधरी साहब हैं। ठीक है भाई, याद रहेगा हाँ या ना? एक बार तेजी से यस करके बताइए प्यारे विद्यार्थियों, फास्ट। और भैया शेयर करो सेशन को यार, जितने लोग जुड़े हुए हैं एक बार फटाफट तरीके से यार शेयर कीजिए सेशन को, फास्ट। ठीक है भाई, स्पीकर के पास में अपनी रिपोर्ट ये भेजते हैं, जमा करते हैं। ऑपरेशन ब्लू स्टार के दौरान भारत के राष्ट्रपति कौन थे? आंसर करोगे भाई, ऑपरेशन ब्लू स्टार के दौरान भारत के राष्ट्रपति कौन थे? नीलम संजीव रेड्डी, फखरुद्दीन अली अहमद, ज्ञानी जैल सिंह या के आर नारायणन। ओम सुंदरम जुड़े हुए हैं, अवधेश जुड़े हुए हैं, बहुत बढ़िया बहुत बढ़िया। कुमार जुड़े हुए हैं भाई, आयुष जुड़े हुए हैं, तेजी से आंसर करोगे भाई। 22 मेंबर होते हैं लोक लेखा समिति में, 15 लोकसभा से, 7 राज्यसभा से। समझ गया भाई जिसने पूछा है मोहंती जी। 22 सदस्य होते हैं, 15 लोकसभा से होते हैं और 7 राज्यसभा से होते हैं। पंद्रह बटे सात से याद रखना, ठीक है। ऑपरेशन ब्लू स्टार के समय में कौन है? अभी हमने बताया था ज्ञानी जैल सिंह साहब थे। आगे बढ़ते हैं। ज्ञानी जैल सिंह साहब के कार्यकाल के दौरान कई घटनाएं हुई। ऑपरेशन ब्लू स्टार, इंदिरा गांधी की हत्या, उन्नीस सौ चौरासी के सिख विरोधी दंगे, ये सब इन्हीं के समय में हुए। भारत के राष्ट्रपति का इस्तीफा कौन स्वीकार करेगा? मुख्य न्यायाधीश साहब या उपराष्ट्रपति महोदय या दोनों या संसद? नमस्ते भैया, कैसे हो? देखो यार, पी का इस्तीफा लेगा वीपी और वीपी का इस्तीफा लेगा पी। प्रेसिडेंट अपना रेजिग्नेशन वाइस प्रेसिडेंट को, वाइस प्रेसिडेंट अपना रेजिग्नेशन प्रेसिडेंट को, तो आंसर क्या हो गया यार? उपराष्ट्रपति। ठीक है, चलिए आगे बढ़ते हैं। भारतीय संविधान का अनुच्छेद छप्पन यह स्पष्ट करता है कि राष्ट्रपति का पद उस तिथि से पांच वर्ष का है जिस दिन वह कार्यालय में प्रवेश करता है। ठीक है भाई, और उनका कार्यकाल पहले समाप्त हो सकता है। ठीक है, उपराष्ट्रपति को संबोधित इस्तीफे से या संविधान का उल्लंघन करेंगे तो महाभियोग लगेगा, जो कि अमेरिका के संविधान से लिया गया, तब भी उनको सेवामुक्त बर्खास्त किया जा सकता है। भारत के पहले कार्यवाहक राष्ट्रपति कौन थे? पहले कार्यवाहक जाकिर हुसैन साहब, बीबी गिरी साहब, मोहम्मद हिदायतुल्लाह या बीडी जत्ती।
फटाफट आंसर करोगे। पहले कार्यवाहक राष्ट्रपति कौन थे? तो आंसर क्या हो जाएगा बच्चे? वराह वेंकट गिरी साहब थे पहले कार्यवाहक राष्ट्रपति। ठीक है, जाकिर हुसैन साहब की मृत्यु के बाद बीबी गिरी साहब को भारत के पहले कार्यवाहक राष्ट्रपति के रूप में नियुक्त किया गया था। नीति आयोग के अध्यक्ष अपना इस्तीफा किसे सौंपते हैं? फटाफट आंसर करोगे भैया, फास्ट। नीति आयोग के अध्यक्ष अपना इस्तीफा किसे सौंपते हैं? देखो यार बढ़िया सवाल है। नीति आयोग मतलब 1 जनवरी 2015 की बात मैंने कर दी, यह नीति आयोग बना। अगर सवाल बनेगा प्लानिंग कमीशन के अंतिम चेयरमैन तो नरेंद्र मोदी जी को ही बताना है, क्योंकि 14 में बने भैया मोदी जी, 15 में उन्होंने नीति आयोग बनाया तो वो तो ऑटोमेटिक रहता है, ये प्रधानमंत्री एक्स ऑफिशियो चेयरमैन होता है। बात समझ में आ रही? तो नीति आयोग का एक्स ऑफिशियो चेयरमैन हमेशा पीएम होता है और पीएम हमेशा अपना रेजिग्नेशन किसको देता है? महामहिम राष्ट्रपति महोदय को। तो ऑब्वियसली क्या हो, क्वेश्चन थोड़ा सा घुमा दिया, लॉजिक लगाओगे आंसर निकल के आएगा, लॉजिक लगाओगे आंसर निकल के आएगा। ओम सुंदरम बोलो भैया, जयपुर वाले भैया बोलिए, मजा आ रहा है ना सेशन में? मजा आ रहा है तो एक बार यस करोगे कमेंट सेक्शन में, शेयर करोगे, यस करोगे। बिल्कुल, national institute transforming India, NITI Aayog, बहुत बढ़िया अवधेश। आगे बढ़ते हैं, किस भारतीय राष्ट्रपति की मृत्यु के बाद बीडी जत्ती को भारत का कार्यवाहक राष्ट्रपति बनाया गया? बीडी जत्ती को जो भारत का कार्यवाहक राष्ट्रपति बनाते हैं वो फखरुद्दीन अली अहमद साहब की मृत्यु के बाद में, ठीक है, 77 में फखरुद्दीन अली अहमद साहब के निधन के बाद इनका पूरा नाम है बासप्पा दानप्पा जत्ती। पूरा नाम भैया याद कर लीजिएगा, कहीं पर भी पूछा जा सकता है। जामिया मिलिया इस्लामिया विश्वविद्यालय की संस्थापक पार्टी के सदस्य कौन से राष्ट्रपति रहे हैं? क्या वो फखरुद्दीन अली अहमद रहे हैं, जाकिर हुसैन, मोहम्मद हिदायतुल्लाह या सभी? हम लोग जानते हैं जामिया मिलिया इस्लामिया के सदस्य रहे हैं भाई जाकिर हुसैन साहब, देश के पहले मुस्लिम राष्ट्रपति और उपराष्ट्रपति दोनों। 1920 में जाकिर हुसैन जामिया मिलिया इस्लामिया की स्थापना में योगदान दिया और इसके कुलपति भी बने। एक चीज और याद रखिएगा, जो हमारे देश का उपराष्ट्रपति है वो दिल्ली यूनिवर्सिटी का पदेन कुलाधिपति होता है, पदेन कुलपति या कुलाधिपति होता है। ये पॉइंट याद रखोगे, मतलब जो भी वाइस प्रेसिडेंट ऑफ इंडिया होगा वो दिल्ली विश्वविद्यालय का एक्स ऑफिशियो चांसलर होगा ही होगा। ठीक है भैया। भारत का पहला मुस्लिम कार्यवाहक राष्ट्रपति कौन था? पहला मुस्लिम कार्यवाहक राष्ट्रपति कौन था? एक बार तेजी से आंसर कीजिए भाई, फास्ट।
देखो, पहला मुस्लिम कार्यवाहक राष्ट्रपति पूछा गया है तो कौन हो गया भाई? मोहम्मद हिदायतुल्लाह। अगर मैं कार्यवाहक हटा दूं, इस शब्द का प्रयोग ना करूं, तो क्या आंसर हो जाएगा? जाकिर हुसैन साहब आंसर हो जाएगा। इस बात का ध्यान रखना है भाई, ठीक है ना। आगे बढ़ते हैं। ये देखिए मैंने पूरा लिख दिया, जाकिर हुसैन भारत के पहले मुस्लिम राष्ट्रपति बने, उनके पद पर उनका निधन भी हुआ। तत्काल उपराष्ट्रपति वीवी गिरी को कार्यवाहक राष्ट्रपति के रूप में बनाया गया था। ठीक है भाई, याद रहेगा। चलिए आगे बढ़ते हैं। भारत के किस राष्ट्रपति को दूसरी वरीयता के वोटों से चुना गया? इसका मतलब समझ लो यार, बहुत ध्यान से समझना। देखो बहुत जबरदस्त कॉन्सेप्ट है इसका। हमने एक बताया सिंगल ट्रांसफरेबल वोट सिस्टम, ठीक है। मान लेते हैं राष्ट्रपति के चुनाव में ए बी सी डी चार लोग खड़े हुए, रामलाल वोट डालने आए, भाई रामलाल मान लेते हैं एमपी हैं, वोट डालने आए, वोट रामलाल को चारों को देना है लेकिन प्रायोरिटी देनी है। रामलाल ने कहा बी के सामने एक लिख दिया, सी के सामने दो लिख दिया, ए के सामने तीन लिख दिया, डी के सामने चार लिख दिया, वैलेट बॉक्स में भाई वैलेट पेपर डाल दिया। फिर श्यामलाल दूसरे सांसद आए, उन्होंने इसके सामने लिखा दो, अपनी प्रायोरिटी इन्होंने अलग अलग दी, सबने अलग अलग दी। अब काउंटिंग हुई, काउंटिंग में यह देखा जाएगा कि सबसे अधिक बार नंबर वन किसको मिला है। अगर इन ए बी सी डी में से चारों में से अगर किसी को नंबर वन प्रायोरिटी का प्रतिशत 50 परसेंट प्लस वन वोट हो गया तो वो व्यक्ति राष्ट्रपति निर्वाचित माना जाएगा। मान लीजिए यह फिगर किसी को नहीं प्राप्त हुआ है, तो जो सबसे अंतिम वरीयता जिसको मिली है सबसे अधिक बार वो बाहर कर दिया गया। मान लेते हैं डी को सबसे अधिक बार चार मिला है, यानी कि सबसे अंतिम वरीयता, तो इसको बाहर कर दिया गया। अब मैदान में बचे कितने लोग? अब मैदान में भैया बचे केवल केवल ए बी और सी। तो अब डी को भी तो बहुत सारे लोगों ने नंबर वन दिया होगा। अब ऐसे सारे वोट अलग कर लिए गए जिसमें डी को नंबर वन है, उसमें देखा गया नंबर दो किसको दिया गया है। तो ऐसे वोट अलग किए गए जिसमें डी नंबर वन था और ये देखा गया उसमें नंबर दो किसको दिया गया। मान लीजिए डी का ये वोट अलग कर दिया गया जिसमें डी नंबर वन था और बी को नंबर टू दिया गया था, तो ये जो डी वाला वोट है भाई डी तो लड़ नहीं रहा है, बाहर हो गया प्रतियोगिता से, तो ये जो डी का वोट है जिसको नंबर दो दिया गया है उसमें ट्रांसफर हो जाएगा, ये बी में ट्रांसफर हो गया। ऐसे ही सारे वोट खोले जाएंगे और जिसको नंबर दो दिया गया होगा उसमें ट्रांसफर कर दिए जाएंगे। फिर देखा जाएगा ये फिगर जिसको मिला है वो राष्ट्रपति निर्वाचित होगा। हमारे देश में केवल एक बार ऐसा हुआ है जब वराह वेंकट गिरी साहब एकमात्र ऐसे राष्ट्रपति बनते हैं जो दूसरे चरण की मतगणना से विजयी होते हैं।
बाकी तो इतना ज्यादा जो सत्तारूढ़ पार्टी होती है ना, उसका जो कैंडिडेट होता है इतना बम्पर जीतता है कि दूसरे की जरूरत नहीं पड़ती। देखे होगे ना आप लोग। लेकिन कभी-कभी ऐसा भी हो जाता है। ठीक है भैया, देखो भाई बहुत बढ़िया कॉन्सेप्ट है। चार लोग खड़े हुए, ध्यान से समझोगे। वोट में प्रायोरिटीज देनी है, वरीयता देनी है। आपने कहा हम ए को नंबर एक देंगे, बी को नंबर दो, सी को नंबर तीन, डी को नंबर चार। आपने सबको वरीयता क्रम में वोट दे दिया, वॉलेट बॉक्स में पड़ गया। अब यह देखा जाएगा नंबर एक जिसको सबसे अधिक बार मिला है, अगर उसका प्रतिशत 50% प्लस वन वोट हो गया तो वो राष्ट्रपति निर्वाचित हो जाएगा। और मान लीजिए ये आंकड़ा किसी को नहीं प्राप्त हुआ तो दूसरे चरण की मतगणना होगी। दूसरे चरण की मतगणना में जो सबसे अधिक बार अंतिम प्रायोरिटी पाया होगा उसको प्रतियोगिता से बाहर कर दिया जाएगा। उसके ऐसे वोट खोले जाएंगे जिसमें उसको भी नंबर वन दिया गया है। यह देखा जाएगा कि उसमें नंबर दो जिसको दिया गया है वो क्या किया जाएगा, उसको फिर उसके वोट टू में ट्रांसफर होते चले जाएंगे। ठीक है, एक बार फिर से देखोगे समझोगे तब समझ में आएगा। ठीक है, बहुत टफेस्ट कह सकते हो एक इसका इलेक्शन प्रोसीजर है। ठीक है भाई, आगे बढ़ते हैं। पीएसी पब्लिक अकाउंट कमेटी के अध्यक्ष की नियुक्ति कौन करता है? President, chief justice of India, prime minister या लोकसभा अध्यक्ष? फटाफट आंसर करोगे भाई, फास्ट बोलिए। डॉक्टर मीना देखो, बोलिए भैया। Very good evening Ankit Yadav, very good evening भैया। शेयर करोगे सारे लोग सेशन को। पीएसी के अध्यक्ष की नियुक्ति लोकसभा अध्यक्ष करते हैं भाई। ठीक है, और याद रखिएगा उन्नीस सौ सड़सठ के बाद समिति का अध्यक्ष हमेशा विपक्ष से ही चुना जाता है। ठीक है, इनमें से कौन राष्ट्रपति को अपना इस्तीफा नहीं देता है? राष्ट्रपति को कौन अपना इस्तीफा नहीं देता है? हाई कोर्ट का मुख्य न्यायाधीश, महान्यायवादी, महाधिवक्ता, राज्यपाल। तो याद रखना है कि जो महाधिवक्ता हैं ये गवर्नर को अपना इस्तीफा देते हैं, और महाधिवक्ता एडवोकेट जनरल आर्टिकल नंबर 165 में है। ठीक है भैया, महान्यायवादी आर्टिकल नंबर 76 में है, याद रहेगा। चलिए आगे बढ़ते हैं। कौन सही से मेल नहीं खाता है? फटाफट आंसर करोगे भाई, कौन सा इसमें से सही से मेल नहीं खाता है? प्रश्न का सही उत्तर क्या हो जाएगा भाई? फर्स्ट, जितने लोग जुड़े हुए हो तेजी से आंसर करोगे भैया। कौन सा इसमें से सही ढंग से मेल नहीं खाता है? प्रश्न का सही उत्तर क्या होगा बोलिएगा भैया।
देखो यार, बड़ा बढ़िया सा सवाल है। राष्ट्रपति चुनाव चौवन पचपन में चुनाव का तरीका है, उसके बाद महाभियोग है साठ में। अगर मिसमैच पूछा जाएगा तो भैया ये हो जाता, महाभियोग किसमें आ जाता है? इकसठ में आ जाता है। अमेरिका के संविधान से लिया गया। महाभियोग का तरीका क्या है? राष्ट्रपति के ऊपर जो महाभियोग का आधार है वो लगेगा संविधान का अतिक्रमण। संविधान का अतिक्रमण यह आधार लगेगा। लोकसभा या राज्यसभा में से कहीं भी प्रस्तुत होगा, जिस सदन में प्रस्तुत होगा उसके एक बटे चार सदस्यों के हस्ताक्षर होने चाहिए। मान लीजिए लोकसभा में प्रस्तुत हुआ तो लोकसभा के दो तिहाई बहुमत से पारित होना चाहिए। फिर दूसरे सदन में जाएगा, दूसरा सदन उसकी जांच कराएगा, जांच में अगर सही पाया गया तो दूसरे सदन से भी दो बटे तीन से पारित हो जाएगा और राष्ट्रपति महोदय को बर्खास्त कर दिया जाएगा। ये आपकी महाभियोग की प्रणाली कहलाती है। ठीक है भाई, चलिए आगे बढ़ते हैं। कौन सा कथन सही नहीं है? राष्ट्रपति भारत के सैन्य बलों के प्रमुख होते हैं, बिल्कुल सही है। सुप्रीम कमांडर होता है तीनों सेनाओं का, आर्मी, एयरफोर्स और नेवी का। दूसरा है supreme court, sorry schedule caste और शेड्यूल ट्राइब की स्थितियों की जांच के लिए राष्ट्रपति एक आयोग की नियुक्ति कर सकते हैं। ठीक है भाई, याद रहेगा, बिल्कुल सही है। फिर है संसद किसी भी क्षेत्र को अनुसूचित क्षेत्र घोषित कर सकती है, यह नहीं होगा भाई, ठीक है, याद रहेगा। चलिए आगे बढ़ते हैं। कौन राष्ट्रपति द्वारा नियुक्त नहीं किया जा सकता है? फटाफट आंसर करोगे भाई, कौन राष्ट्रपति के द्वारा नियुक्त नहीं किया जा सकता है? प्रश्न का सही उत्तर क्या होगा? राष्ट्रपति के द्वारा बच्चे नियुक्त कौन नहीं किया जा सकता है? इस प्रश्न का सही उत्तर आपका क्या होगा? फटाफट आंसर करोगे भाई, फास्ट। जितने लोग भी हमारे साथ जुड़े हुए हैं एक बार तेजी से भैया आंसर कर देंगे। देखो यार, बहुत बढ़िया सा सवाल है और मस्त तरीके से आप सभी लोग आंसर करिएगा यार, ठीक है। राष्ट्रपति महोदय हमेशा नियुक्त नहीं जो है ना, इनको इनको इनको, ठीक है, राज्य स्तरीय विश्वविद्यालय के कुलपति भैया गवर्नर करेंगे, राज्य लोक सेवा आयोग के अध्यक्ष गवर्नर करेंगे, सिविल कोर्ट गवर्नर करेंगे। तो यानी कि इन तीनों की नियुक्ति राष्ट्रपति नहीं कर सकता है, गवर्नर करेगा।
ठीक है, आगे बढ़ते हैं। 2019 तक कितने भारतीय राष्ट्रपतियों को भारत रत्न मिला हुआ? 2019 तक। फटाफट आंसर करोगे भाई? बोलिए ओम सुंदरम, शुभम, अंकित यादव। भैया जितने लोग जुड़े हुए हैं ना, शेयर जरूर किया करो सेशन को। भारत रत्न मिला हुआ है कितने लोगों को? छह। ठीक है, देखो राधा कृष्णन साहब को मिला हुआ है, ठीक है, राजेंद्र प्रसाद साहब को मिला हुआ है, एपीजे अबुल कलाम साहब को मिला हुआ है, प्रणब मुखर्जी साहब को मिला हुआ है, उसके बाद में वीवी गिरी साहब को मिला हुआ है। ठीक है, याद रहेगा। मानव शरीर में सर्वाइकल कशेरुक की संख्या कितनी है? कुछ और मिसलिनियस क्वेश्चंस है, आंसर करोगे भाई फास्ट, बोलिए भाई फास्ट। सुजीत कुमार चौधरी, अंकित यादव, सोमनाथ शंकर चौहान, आंसर करते रहोगे भैया। जितने लोग जुड़े हुए हैं तेजी से आंसर करते रहेंगे, आंसर कीजिए इसका। देखो भाई, सर्वाइकल यानी कि गर्दन के कशेरुक कितने होते हैं? सात होते हैं। ठीक है, अब क्रेनियम में कितनी हड्डियां होती हैं? क्रेनियम जिसके अंदर ब्रेन बंद होता है, आठ हड्डियों का कवर होता है। ठीक है, आगे बढ़ते हैं। कौन सा मानव में उत्सर्जन अंगों के रूप में मौजूद नहीं है? वृक्क नहीं है, लीवर नहीं है, या लंग्स नहीं है, या नर्वस नहीं है, यानी कि तंत्रिका तंत्र नहीं है। बहुत बढ़िया अमित यादव, बहुत शानदार। देखो यार, बड़ा बढ़िया सा सवाल है। उत्सर्जन अंग किडनी है, लीवर है, लंग्स है, लेकिन ये तंत्रिकाएं उत्सर्जन अंगों के रूप में शामिल नहीं होती। सबसे बड़ी ग्रंथि, मानव शरीर की सबसे बड़ी ग्रंथि अगर कभी भी पूछा जाएगा तो आप कह दोगे यार लीवर है। क्या है भैया? लीवर है मानव शरीर की सबसे बड़ी ग्रंथि। एपिनेफ्राइन नामक हार्मोन किस ग्रंथि से निकलता है? लीवर, पैंक्रियाज, स्प्लीन या एड्रिनल? फटाफट आंसर करोगे भैया, फास्ट, तेजी से आंसर कीजिएगा। एपिनेफ्राइन नामक जो हार्मोन है किस ग्रंथि से निकलता है? लीवर से, पैंक्रियाज से, स्प्लीन से या एड्रिनल ग्लैंड से? देखो यार, एपिनेफ्रिन, नॉर एपिनेफ्रिन दोनों हार्मोन कहां से निकल रहे हैं? एड्रिनल से।
ठीक है, ये आपकी अंतःस्रावी ग्रंथि भी है और ये बहिस्रावी ग्रंथि है। यहां पर लैंगरहैंस ऑफ आइसोलेट्स होते हैं, वहां पर तीन सेल हैं, अल्फा, बीटा और डेल्टा। बीटा से इंसुलिन हार्मोन, इससे ग्लूकेगान हार्मोन और डेल्टा से सोमेटोस्टेटिन नामक हार्मोन निकलते हैं। इन तीनों हार्मोन के नाम आपको याद रखोगे। मारी फ्रसवा जेवियर विच, इन्होंने किसकी खोज की? सेल, टिश्यू, ऑर्गन या प्लास्टिक की? बोलोगे भाई फास्ट। डॉक्टर मीना, जितने लोग जुड़े हुए हो यार शेयर करो एक बार सेशन को, फटाफट शेयर करिए भाई फास्ट। जितने भी हमारे एकदम जबरदस्त धुरंधर विद्यार्थी जुड़े हुए हैं, फटाफट से एक बार शेयर मारोगे सेशन को। हाँ, बीटा इंसुलिन है बिल्कुल हंड्रेड परसेंट। सुजीत कुमार चौधरी, देखो भाई मारी फ्रसवा जेवियर बीच, इन्होंने ऊतक की खोज की। सेल की कौन है? रॉबर्ट हुक। केंद्रक की कौन है अगर पूछा जाएगा? रॉबर्ट ब्राउन। रॉबर्ट ब्राउन केंद्रक, रॉबर्ट हुक कोशिका। ठीक है भाई, मानव शरीर की सबसे छोटी इकाई सेल, सेल से क्या बना? टिश्यू, टिश्यू से ऑर्गन, ऑर्गन से बॉडी ऑर्गन। याद रहेगा, ये पूरी श्रृंखला बनती है भैया। सबसे बड़ी आरबीसी किसमें पाई जाती है? टाइगर में, मस्क डियर में, एलिफेंट में या कैमल में? फटाफट आंसर करोगे भाई। सबसे बड़ी जो है आपकी पूछी गई है आरबीसी किसमें पाई जाती है? इंटरनेशनल टाइगर डे 29 जुलाई को मनाया जाता है और सबसे बड़ी जो पाई जाती है वो पाई जाती है एलिफेंट में। सबसे लंबा प्रेगनेंसी पीरियड 690 डेज एलिफेंट का होता है। मैमथ किसके पूर्वज थे? मैमथ, ये सवाल कई बार आया है, हाथियों के पूर्वज थे। ठीक है, ऊंट और लामा दो ऐसे हैं जिनके आरबीसी में केंद्रक पाया जाता है। ठीक है, याद रहेगा। भारत के आइंस्टाइन के रूप में किसे जानते हैं? फटाफट आंसर करोगे भाई। भारत का आइंस्टाइन, बहुत बढ़िया। प्रोजेक्ट टाइगर 1973 में आता है। सुजीत बहुत बढ़िया भैया, अंकित यादव बहुत बेहतरीन, ऐसे लगे रहो एकदम।
बहुत शानदार। देखो भाई, भारत के आइंस्टाइन नागार्जुन, भारत के शेक्सपियर कालिदास, भारत का नेपोलियन समुद्रगुप्त, बुद्ध चरित किसकी रचना है? अश्वघोष की है। ठीक है, चलिए, और नागार्जुन का एक शून्यवाद जरूर याद रखिएगा, वो अक्सर एग्जाम में पूछा गया है। आधुनिक मानव विज्ञान का जनक कौन है? Rudolf Virchow, Louis Pasteur, Hippocrates या क्लाउड लेवी स्ट्रॉस? आधुनिक मानव विज्ञान का जनक भैया कौन है? एक बार तेजी से आंसर करोगे आप लोग, फास्ट। देखो यार, आधुनिक मानव विज्ञान के जनक की अगर कभी भी बात करेंगे हम लोग, आधुनिक मानव विज्ञान के जनक की बात करेंगे तो आधुनिक मानव विज्ञान का जनक है भाई क्लाउड लेवी स्ट्रॉस। हिप्पोक्रेटस को फादर ऑफ मेडिसिन बोलते हैं, फादर ऑफ मेडिसिन चिकित्सा शास्त्र का जनक। लुई पाश्चर ने रेबीज का टीका बनाया था, रेबीज का दूसरा नाम हाइड्रोफोबिया है। अगला सवाल है, कलकत्ता का नाम कोलकाता रखा गया कब? 2001, 2000 में, 1999 में, 2005 में। कलकत्ता था ना पहले नाम, फिर कोलकाता रखा गया। बहुत बढ़िया, बहुत बढ़िया भाई, हिप्पोक्रेटस चिकित्सा शास्त्र के जनक। जब भी कोई बच्चा एमबीबीएस करता है तो पांचवें साल में उसको फादर ऑफ मेडिसिन हिप्पोक्रेटस की शपथ दिलाई जाती है कि हम बहुत ईमानदारी के साथ में कार्य करेंगे, मरीज के दर्द को एकदम महसूस करके कार्य करेंगे। ये सब शपथ वपथ दिलाई जाती है भैया, ठीक है। चलिए, इसका आंसर क्या हो जाएगा भैया? 2001 में कलकत्ता का नाम कोलकाता रखा गया, ठीक है। चलिए आगे बढ़ते हैं। आर्टिकल 124 से लेकर 147 तक क्या वर्णित है? सुप्रीम कोर्ट या कमल नारायण सिंह के बारे में बताया गया है, या वाई बी चंद्रचूड़ या केजी बालाकृष्णन। देखो यार, 124 से 147 तक सुप्रीम कोर्ट है, और सबसे लंबी समिति समय के लिए चीफ जस्टिस कौन रहते हैं? वाई बी चंद्रचूड़। सबसे कम समय के लिए रहते हैं कमल नारायण सिंह। पहले दलित पूछा जाएगा तो केजी बालकृष्णन सीजेआई होते हैं पहले दलित। शक संवत और गुप्त संवत के बीच में कितने वर्षों का अंतर है? देखो यार, शक संवत 78 और कौन सा है गुप्त संवत 319। तो 319 से 78 माइनस करोगे, 9 में से 8 गया 1, ठीक है, याद रहेगा। और ये हो गया भाई 4, 11 में से 7 गया 4 हो गया, और ये हो जाएगा 3 में से 1 जाएगा, यहाँ एक, एक कम हो जाएगा तो ये 2 हो जाएंगे, यानी कि 241 वर्षों का अंतर है। ठीक है भाई, याद रहेगा।
बोलिए भैया, एक बार आंसर कर दोगे सारे लोग? चलिए बहुत बढ़िया। दक्षिण अफ्रीका में गांधी जी ने जिस आश्रम को बनाया वो कहां स्थित था? Durban, Pretoria, Cape Town, Johannesburg. Gandhi ji ने जिस आश्रम को बनाया वो भैया कहां स्थित था? हाँ भैया डेली क्लास होती है ग्यारह बजे, ग्यारह बजे डेली क्लास होती है, आप लोग शेयर किया करो अधिक से अधिक, तभी आनंद आएगा, ठीक है ना। इसका आंसर क्या होगा? इसका आंसर हो जाएगा प्यारे विद्यार्थियों डरबन। अगला सवाल, दर ए मेहर किसका प्रार्थना स्थल है? मुस्लिमों का, सिख का, पारसी का, इनमें से कोई नहीं। देखो यार, इनका हो गया मस्जिद, इनका हो गया गुरुद्वारा, इनका हो गया दर ए मेहर। पारसियों का अग्नि मंदिर जानते हो ना, ये वही होता है भैया, अग्नि मंदिर, ठीक है। अगला सवाल, किस गुप्त शासक के सिक्के पर अश्व पूजा करते हुए उसकी पत्नी का चित्र मिलता है? क्या वो चंद्रगुप्त प्रथम है, समुद्रगुप्त है, चंद्रगुप्त द्वितीय है, या वो कुमारगुप्त है? देखो यार बड़ा जबरदस्त सा सवाल है, बहुत आसान सा, याद रखना समुद्रगुप्त है। इसके सिक्कों पर इसको बीड़ा बजाते हुए भी दिखाया गया है। भारत का नेपोलियन इसको कहा है वी ए स्मिथ ने, ठीक है भैया। कुमार गुप्त ने नालंदा विश्वविद्यालय की स्थापना की, ये याद रखना है। चंद्रगुप्त प्रथम को हम लोग गुप्त वंश का संस्थापक कहते हैं, श्रीगुप्त को, लेकिन वास्तविक संस्थापक इन्हीं को कहते हैं। वैसे तो श्रीगुप्त हैं गुप्त वंश के संस्थापक, ठीक है भैया, याद रहेगा हाँ या ना? बोलिएगा एक बार। किस गुप्त शासक को सकारी की पदवी दी गई? चंद्रगुप्त प्रथम को, समुद्रगुप्त को, या चंद्रगुप्त सेकेंड को, या स्कंदगुप्त को? सकारी, सकारी मतलब समझते हो ना, शकों को मारने वाला, ठीक है यार। किसने मारा था? चंद्रगुप्त सेकेंड ने। इनके अन्य नाम याद रखोगे, देवराज है इनका नाम, देवगुप्त है इनका नाम, देवश्री है इनका नाम, और परम भागवत इन्होंने उपाधि ली है, जो आपके एग्जाम में 48 बार पूछी जा चुकी है, ठीक है भैया, याद रहेगा। चलिए आगे बढ़ते हैं। केंद्र राज्य संबंधों की पुनः जांच के लिए कौन सा आयोग स्थापित किया गया? एम एम सिन्हा, पुंछी आयोग, मेहता आयोग, मंडल आयोग। फटाफट आंसर कर दोगे भैया, फास्ट। जितने लोग जुड़े हुए हो एक बार भाई तेजी से आंसर कर दोगे मेरे प्यारे विद्यार्थियों।
जबरदस्त तरीके से आंसर कर दोगे, क्या सही उत्तर आ जाएगा इसका? देखो यार मस्त सा क्वेश्चन है, मस्त सा क्वेश्चन है, इसको बढ़िया तरीके से हम लोग देखते हैं। देखो भाई, मदन मोहन पंछी की अध्यक्षता में ये पुंछी आयोग केंद्र राज्य संबंध ओबीसी के रिजर्वेशन के लिए बात हुई थी ना। ये भैया बिंदेश्वरी प्रसाद मंडल की अध्यक्षता में मंडल कमीशन, बीपी सिंह भारत के प्रधानमंत्री थे सब। ठीक है बच्चे, याद रखना है। अभी हाल ही में क्रीमी लेयर का मामला आ गया, पढ़ा आप लोगों ने क्रीमी लेयर वाला? कौन सा मूल संरचना का हिस्सा है? Legislature procedure, speaker of Lok Sabha, parliamentary democracy, none of above या नन ऑफ these. Answer कीजिए भैया। देखो यार मस्त सा क्वेश्चन है प्यारे विद्यार्थियों, सही उत्तर हो जाएगा, एक वैधानिक प्रक्रिया है ये। ठीक है, भारत की राजनीतिक शक्ति का मुख्य स्रोत क्या है? भारत के लोग हैं, भारत का संविधान है, संसद है या राज्य की विधायिकाएं हैं? बोलोगे भाई फास्ट। अरे जितने लोग जुड़े हुए हैं एक बार जबरदस्त तरीके से शेयर करके आंसर दोगे सारे के सारे विद्यार्थी, शेयर करते जाओगे भैया सभी लोग, जबरदस्त तरीके से शेयर करते जाइए और आंसर भी करते जाओगे मेरे प्यारे विद्यार्थियों। इसका आंसर क्या हो जाएगा यार? भारत का संविधान हो जाएगा। संसद का मतलब प्रेसिडेंट साहब, लोकसभा प्लस राज्यसभा, ये तीनों मिलकर के संसद। ठीक है, विभिन्न राज्यों के अनुसूचित क्षेत्रों के प्रशासन से संबंधित विशेष प्रावधान कौन सी अनुसूची में है? बारह अनुसूचियां हैं जिसमें से किसमें है? आंसर कर दोगे आप लोग फास्ट, बोलिए भाई फास्ट। जितने भी विद्यार्थी जुड़े हुए हो यार तेजी से आंसर करोगे भाई। क्या आंसर होगा इसका? पांचवी अनुसूची। भाषाएं बाईस किसमें हैं? आठवीं में। ठीक है, 1946 में जब अंतरिम सरकार बनी तो उसमें कार्यकारी परिषद के उपाध्यक्ष कौन थे? पंडित जवाहरलाल नेहरू, सर्वपल्ली राधाकृष्णन, राजगोपालाचारी या डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद जी? बोलोगे भैया फर्स्ट, क्या आंसर होगा इसका?
देखो भाई, जब ये हुआ तो कार्यकारी उपाध्यक्ष रहे पंडित जवाहरलाल नेहरू साहब, ठीक है? और राजगोपालाचारी जो हैं वो स्वतंत्र भारत के पहले भारतीय गवर्नर जनरल, गांधी जी के समधी थे भाई, पहले भारतीय गवर्नर जनरल, ठीक है। चलिए आगे बढ़ते हैं। नाशपाती का कौन सा भाग खाया जाता है? फ्लैसीथैलमस, मिसोकार्प, एरिलिया, इंटायर फ्रूट्स, पूरा फल खाया जाता है। क्या होगा आंसर भैया? बहुत बढ़िया अंकित यादव, अरुण, तेजी से आंसर करते रहोगे भाई। देखो भैया इसका सही आंसर क्या हो जाएगा? फ्लैसी थैलमस हो जाएगा इस प्रश्न का सही उत्तर, ठीक है। आगे बढ़ते हैं, कौन शरीर के लिए विटामिन डी पैदा करता है? लीवर, स्किन, लंग्स या स्टमक? लीवर, स्किन, लंग्स या स्टमक, कौन सा विटामिन डी शरीर के लिए पैदा करता है? तो भैया स्किन करता है। बेसिकली हम लोग सनलाइट लेते हैं, हम लोग सन से सनलाइट लेते हैं। हमारी बॉडी में एक ग्लैंड होती है साइस्टिगेरॉल, वो इस सनलाइट को विटामिन डी में कन्वर्ट करने का काम करती है, ठीक है भाई। आगे बढ़ते हैं, अंतरराष्ट्रीय कॉफी दिवस कब मनाया जाता है? इंटरनेशनल कॉफी डे, बोलोगे भैया? अब तुम पूरा खाते हो फल तो छिलका या जो भाग खाने वाला है वही खाते हो। अब केला का कोई छिलका थोड़े खा जाएगा यार, फिर कहोगे हम तो केला पूरा खाते हैं सर, हम तो सेब पूरा खाते हैं, ठीक है, पपीता का कोई छिलका थोड़े खा जाएगा, क्यों भाई? इंटरनेशनल कॉफी डे आपका मनाया जाता है एक अक्टूबर को, इंटरनेशनल ओल्ड एज डे और इंटरनेशनल कॉफी डे। एक दिसंबर को मनाया जाता है वर्ल्ड एड्स डे। चौबीस जनवरी को national girl child day, national girl child day जो मनाया जाता है वो आपका प्यारे विद्यार्थियों मनाया जाता है चौबीस जनवरी को। और एक मई को इंटरनेशनल लेबर डे, इंटरनेशनल जो लेबर डे है वो आपका भैया एक मई को मनाया जाता है, ठीक है। चलिए आगे बढ़ते हैं। वोल्टा झील किस शहर में है? America, Ghana, Kazakhstan, Russia. बोलोगे भाई वोल्टा झील?
देखो यार, वोल्टा झील अगर पूछा जाएगा तो आंसर हो जाएगा इसका भाई घाना। कजाकिस्तान उज्बेकिस्तान के बीच में एक झील है जिसको अरल सागर झील बोलते हैं। यहां पर दो नदियां भी गिरती हैं, कौन कौन सी? एक अमू दरिया और दूसरी सिर दरिया। ये बड़ा इंपॉर्टेंट सवाल है यार, याद रखना है भाई, ठीक है। अब अगर नॉर्थ अमेरिका की फाइव ग्रेट लेक्स हैं उनको हम लोग होम्स बोलते हैं। ह्यूरन, ओंटारियो, मिशिगन, इरी और सुपीरियर, ये लेक जो हैं ये आपकी five great lakes of America बोली जाती हैं। इनको हम लोग फाइव ग्रेट लेक्स के नाम से भी जानते हैं। जानते हैं हाँ या ना? बोलोगे प्यारे विद्यार्थियों? ठीक है भैया, चलिए आगे बढ़ते हैं। मेरियाना ट्रेंच और सुंडा टन, ये कहां पर है दोनों? मेरियाना और सुंडा, बोलोगे भाई फास्ट। देखो भाई, इस तरीके से अगर आप लोग हर एक ऑप्शंस को बहुत बढ़िया तरीके से देखोगे तो निश्चित रूप से औरों से आप पांच प्लस क्वेश्चन जरूर करके आओगे, इस बात की गारंटी है मेरी, ठीक है। मेरियाना ट्रेंच आपकी हो जाती है प्रशांत महासागर में, विश्व की सबसे गहरी ट्रेंच है। सुंडा आपकी हिंद महासागर में हो जाती है भाई। महासागरों का क्रम क्या है? पैसा, पैसिफिक ओशियन, फिर अटलांटिक, फिर इंडियन, फिर साउदर्न, फिर आर्कटिक। ठीक है भाई, याद रहेगा। चलिए आगे बढ़ते हैं। एशिया की सबसे लंबी नदी कौन सी है? यांगजी, वोल्गा, मरे या नील? एशिया की सबसे लंबी नदी कौन सी है भैया? फटाफट आंसर कर दोगे आप लोग, बोलोगे भाई फास्ट। देखो एशिया की सबसे लंबी नदी पूछी जाएगी तो यांगजी हो जाएगी, यूरोप की वोल्गा हो जाती है, ऑस्ट्रेलिया की मरे हो जाती है, विश्व की सबसे लंबी नदी नील हो जाती है। ठीक है, और इसकी सहायक है एक ऑस्ट्रेलिया में डार्लिंग। ठीक है भाई, कहेगा इसका भी होगा। अरे भाई यूरोप की वोल्गा है यार, ठीक है ना, यांगजी होगा।
भोपाल गैस ट्रेजेडी के समय में मध्य प्रदेश के मुख्यमंत्री कौन थे? मोतीलाल वोरा, सुंदरलाल पटवा, अर्जुन सिंह या कैलाशनाथ काटजू? आंसर करोगे भैया? मध्य प्रदेश के मुख्यमंत्री कौन थे भोपाल गैस ट्रेजेडी के समय में? भोपाल गैस ट्रेजेडी के समय में अर्जुन सिंह मध्य प्रदेश के मुख्यमंत्री थे, राजीव गांधी प्रधानमंत्री थे और एंडरसन जो यूनियन कार्बाइड कंपनी थी जिसके द्वारा मिथाइल आइसोसाइनाइड गैस का रिसाव हुआ था और कंपनी का जो मालिक था वो एंडरसन था, उसको चुपचाप यहां से भगा भी दिया गया था, इसलिए सरकार के ऊपर बड़ा प्रश्न चिन्ह भी लग गया था उस समय। ठीक है भैया, याद रखना है। पूर्व राष्ट्रपति बरहा वेंकट गिरी को भारत रत्न से कब नवाजा गया? अभी हमने बताया था नब्बे में दो लोगों को, एक अंबेडकर बाबा को, एक अंबेडकर बाबा जी को मिला है, दूसरा मंडेला बाबा जी को मिला हुआ है, नेल्सन मंडेला को। बासठ में राजेंद्र प्रसाद जी को मिला हुआ है। इक्यानवे में तीन लोग मिले हुए हैं, सबसे युवा प्रधानमंत्री राजीव गांधी, सबसे वयोवृद्ध प्रधानमंत्री मोरारजी देसाई और भारत के पहले गृह मंत्री, पहले उप प्रधानमंत्री वल्लभ भाई पटेल। पचहत्तर में मिला है भाई बरहा वेंकट गिरी साहब। याद रहेगा भाई। अरे यार एक बार यस करो, शेयर करो भाई फटाफट से, जल्दी से शेयर मारिए यार, तेजी से जबरदस्त तरीके से सेशन को उड़ाना है एक एक क्वेश्चन हम लोगों को, ठीक है ना। चलिए आगे बढ़ते हैं। अगला सवाल है, चिकित्सक और स्वतंत्रता सेनानी विधान चंद्र राय किस राज्य के मुख्यमंत्री थे? उत्तर प्रदेश, मध्य प्रदेश, पश्चिम बंगाल, राजस्थान। फटाफट आंसर करोगे भैया, फास्ट। बहुत बढ़िया, यूपीएससी एस्पायरेंट 2021, बहुत बेहतरीन। डॉक्टर मीना बहुत बेहतरीन। देखो यार, विधान चंद्र राय अगर पूछा जाएगा तो भैया ये वेस्ट बंगाल के थे सीएम, ठीक है। यूपी के पहले सीएम गोविंद वल्लभ पंत थे। ऑल इंडिया अन्ना द्रविड़ मुनेत्र कड़गम, यानी कि all India A I, all India हो गया, ए आई हो गया, ए डी एम के, ये फुल फॉर्म हो गया, ये इसका शॉर्ट फॉर्म हो गया। ऑल इंडिया अन्ना द्रविड़ मुनेत्र कड़गम, इसके संस्थापक भैया कौन थे? एम जी रामचंद्रन साहब थे। कौन थे? एम जी रामचंद्रन साहब। अगला सवाल है, इंडियन नेशनल कांग्रेस की जब स्थापना हुई तो कौन संस्थापक सदस्य नहीं था? टेढ़ा सवाल है, थोड़ा सा ध्यान से आंसर कीजिएगा। थोड़ी देर और क्लास चलेगी भैया, आंसर जरूर करते रहना सारे लोग।
बिल्कुल देखो, बड़ा बेहतरीन सा सवाल है यार, बड़ा बेहतरीन सा क्वेश्चन है। संस्थापक सदस्य नहीं थे तो याद रखना है, ये संस्थापक सदस्य नहीं थे, अध्यक्ष जरूर बनते हैं पहले अधिवेशन के, संस्थापक सदस्य नहीं होते हैं। एलन ऑक्टेवियन ह्यूम कांग्रेस के पिता, Dadabhai Naoroji grand old man of India, Dinshaw Wacha भी इसके फाउंडर मेंबर होते हैं। विनायक नरहरि किसका मूल नाम था? विनोबा भावे या विनायक दामोदर सावरकर, रामकृष्ण परमहंस, ज्योतिबा फुले? फटाफट आंसर करिए भाई, फास्ट। देखो यार, कभी भी पूछा जाए तो आप इजीली आंसर कर सकते हो यार। इसका आंसर हो जाएगा विनोबा भावे को। इनको पहला मैग्सेसे भी मिला है, पहला मैग्सेसे सम्मान से नवाजे गए। मैग्सेसे को एशिया का नोबेल पुरस्कार बोलते हैं। और जो व्यक्तिगत सत्याग्रह हुआ था पहला, जो हम लोग कहते हैं ना 17 अक्टूबर 1940 को जो पहला व्यक्तिगत सत्याग्रह हुआ, उस समय पहले सत्याग्रही विनोबा भावे ही बनते हैं। ठीक है भैया, चलिए आगे बढ़ते हैं। नाथूराम गोडसे को 15 नवंबर उन्नीस सौ उनचास को फांसी की सजा हुई, गांधी जी की इसने हत्या की थी। 30 जनवरी 1948 को नई दिल्ली के बिरला हाउस में गोली मार करके हत्या कर दी। उसी के आरोप में नाथूराम गोडसे को अंबाला जेल में फांसी दी गई और गोरखपुर जेल में भैया रामप्रसाद बिस्मिल साहब को फांसी दी गई थी। ठीक है बच्चे, याद रहेगा हाँ या ना? तो यहीं तक रखा जाए, आज बारह बज चुके हैं भैया। ठीक है, तो हम लोग यहीं तक रखते हैं, इसी के आगे कल हम लोग कंटिन्यू करेंगे। ठीक है, कल हम लोग यहीं से कंटिन्यू करेंगे। जितने लोग जुड़े हुए हैं, बस आप लोगों को करना क्या है, दो तीन चीजें जरूर करनी है भैया। देखो बहुत इंपॉर्टेंट चीजें हैं, इनको बिल्कुल बहुत बढ़िया तरीके से आप लोगों को करना है। पहली चीज भैया देखो, ये एक नया फीचर है Unacademy लर्नर ऐप पर। आप सारे लोगों को Unacademy लर्नर ऐप पर इस नए फीचर पर जुड़ना है और अपना कोई भी डाउट है इस पर पूछना है, इंस्टेंट उसका आंसर मिलेगा। अगस्त ऑफर चल रहा है, सब्सक्रिप्शन जरूर लीजिए, कोड लगाना नहीं भूलना है किसी भी विद्यार्थी को। कोड भैया A B sir ten capital letter में लिख करके अप्लाई पर क्लिक जरूर करना है। रेलवे सब्सक्रिप्शन प्राइस बढ़ने वाला है रेलवे कैटेगरी का, तो आप सारे लोग सब्सक्रिप्शन जरूर कर लोगे। ठीक है, जितने लोग सब्सक्रिप्शन लेने वाले हो एक बार कमेंट सेक्शन में वाई जरूर लिख करके बता दीजिए मुझे।
कॉम्बैट में इनरोलमेंट करोगे, फ्री में इनरोलमेंट करोगे, हर एक संडे को 12 बजे टेस्ट होगा, इनरोलमेंट करोगे फ्री में ए बी सर टेन कोड से और शानदार जानदार प्राइज जीते और अपनी रैंक भी जानिए। ठीक है, कोड कैपिटल लेटर में प्यारे विद्यार्थियों आप सभी लोगों को कैपिटल लेटर में कोड लगाना है और क्या लगाओगे भैया, ए बी सर टेन। ठीक है, सेशन अच्छा लगा हो तो भैया लाइक जरूर कीजिएगा जबरदस्त तरीके से, शेयर कीजिएगा जबरदस्त तरीके से और चैनल को सब्सक्राइब भी कीजिएगा। ओके, थैंक यू एवरीवन। बढ़िया से रहो, सावधान रहो, सतर्क रहो, सुरक्षित रहो, मन लगा करके पढ़ते रहो और सेशन को अधिक से अधिक शेयर जरूर कीजिएगा। क्लास का टाइम 11 बजे होता है भाई, daily 11 PM on wifistudy main channel. Okay, thank you everyone.